sub 4 meter जो गाड़ियां हैं ना, उसमें कंपटीशन बहुत ज़्यादा बढ़ता जा रहा है और स्कोडा ने हाल ही में skoda kylaq को ऑफिशियली अनवेल किया, जिसकी प्राइसेस अंडर 8 लाख रुपीस से शुरू होती हैं एक्स शोरूम। और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि इसके कंपटीशन में कौन-कौन सी गाड़ियां रहने वाली हैं। हम मेजरली बात करने वाले हैं about Kia Sonet, Brezza, Tata Nexon, XUV 3XO और Hyundai venue के बारे में कि इसमें क्या Engine ऑप्शन मिलते हैं, क्या डायमेंशन रहने वाली है, क्या प्राइसेस जो हैं वो इन गाड़ियों की रहने वाली हैं। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा ताकि ऐसा कोई वीडियो, ऐसा कोई कंटेंट आप मिस ना कर पाएं। तो चलिए जी शुरुआत करते हैं और सबसे पहले बात करते हैं Dimensions की। skoda kylaq जो है इसकी लेंथ होती है 3995 mm। इस सेगमेंट में जितनी और गाड़ियां हैं including Tata Nexon, Hyundai Venue, Kia Sonet, Maruti Brezza, इन सभी की जो लंबाई है वो 3995 mm ही रहती है, एक्सेप्ट 3XO जो 5 मिलीमीटर कम लंबी है as compare to all of these vehicles, उसकी लेंथ होती है 3990 mm। विड्थ की अगर बात करें तो skoda kylaq की विड्थ होती है 1783 mm, Tata Nexon 1804 mm, XUV 3XO 1821 mm, Venue 1770 mm, Kia Sonet 1790 mm और Maruti Brezza भी 1790 mm। हाइट की अगर बात करें तो 1619 mm इसकी हाइट रहने वाली है। इसके अलावा 1620 mm Tata Nexon, XUV 3XO 1647 mm, 1617 mm Hyundai Venue की होती है विद रूफ रेल्स। इसके अलावा Kia Sonet 1610 mm, Maruti Brezza सोलह सौ पिचासी एम एम। बात अगर व्हील बेस की करें तो पच्चीस सौ छियासठ एम एम skoda kylaq की जो है व्हील बेस रहने वाली है। Tata Nexon चौबीस सौ अट्ठानवे M M, three XO छब्बीस सौ M M, Hyundai Venue पच्चीस सौ M M, Kia Sonet पच्चीस सौ एम एम और Maruti Brezza भी पच्चीस सौ एम एम। तो अगर आप देखते हैं तो थ्री एक्सो जो है इसका ही सबसे ज्यादा जो व्हील बेस है वो रहने वाला है, which is 2600 mm। बात अगर बूट स्पेस की करें तो इस सेगमेंट में सबसे ज्यादा बूट स्पेस जो है वो skoda kylaq ही ऑफर करता है। 446 लीटर का जो है बूट स्पेस इसमें आपको मिलता है। बात अगर ग्राउंड क्लियरेंस की करें तो kylaq की ग्राउंड क्लियरेंस है 189 mm, nexon की 208 mm, Brezza की 198 mm, Venue 190 mm, Sonet 205 mm, XUV 3XO 201 mm। सो ये है डायमेंशन वाइज एक कंपैरिजन कंपटीशन में। अब बात करते हैं कि Engine ऑप्शन जो है वो किस तरीके के मिलने वाले हैं। मैं आपको बता दूं कि skoda kylaq में 1 लीटर टर्बो TSI engine जो है वो ऑफर किया जाता है एकमात्र।
ऑटोमेटिक और मैनुअल ट्रांसमिशन में। ऑटोमेटिक जो इसमें ऑप्शन मिलता है उसमें आपको पेडल शिफ्टर्स भी मिलते हैं। कंपटीशन में जो और गाड़ियां हैं उनमें क्या सारे इंजन ऑप्शंस मिलते हैं, आइए उसकी भी एक बार हम बात कर लेते हैं। एक बार मैं पावर फिगर्स भी आपको बता देता हूं कि जो Skoda Kylaq है उसमें आपको पावर मिलती है लगभग 114 bhp की और 178 न्यूटन मीटर का टॉर्क जो है वो इसमें आपको मिलता है। बात अगर Tata Nexon की करें तो ये डीजल में, पेट्रोल में और सीएनजी तीनों ही अलग अलग ऑप्शंस में अवेलेबल है। डेढ़ लीटर चार सिलेंडर का डीजल इंजन इसमें आपको मिलता है जो कि 113 bhp और 260 न्यूटन मीटर का टॉर्क जनरेट करता है। 1.2 लीटर थ्री cylinder petrol engine मिलता है जो कि 118 एचपी और 170 न्यूटन मीटर का टॉर्क जनरेट करता है। आ, मैं आपको बता दूं कि kylaq में भी आपको थ्री सिलेंडर इंजन ही मिलता है। 3XO की अगर बात करें तो ये पेट्रोल और डीजल दोनों में अवेलेबल है। 1.5 लीटर फोर cylinder diesel engine मिलता है 115 bhp और 300 न्यूटन मीटर के टॉर्क के साथ। 1.2 लीटर थ्री cylinder petrol engine मिलता है 110 हॉर्स पावर और 200 न्यूटन मीटर के टॉर्क के साथ। बात अगर Hyundai venue की करें तो ये भी पेट्रोल और डीजल में अवेलेबल है। 1 litre three cylinder turbo petrol engine मिलता है 118 हॉर्स पावर और 172 न्यूटन मीटर के टॉर्क के साथ। 1.2 लीटर फोर cylinder petrol engine मिलता है जो कि बयासी हॉर्स पावर और 114 न्यूटन मीटर का टॉर्क जनरेट करता है। इसके अलावा 1.5 लीटर फोर cylinder diesel engine मिलता है जो कि 113 हॉर्स पावर और 250 एनएम का टॉर्क जनरेट करता है। ये अवेलेबल होता है मैनुअल, आईएमटी और डीसीटी ट्रांसमिशंस में। बात अगर Kia Sonet की करें तो ये अवेलेबल है पेट्रोल और डीजल में one litre four cylinder turbo petrol engine में जो कि 118 एचपी और 172 न्यूटन मीटर निकालता है। 1.2 लीटर फोर सिलेंडर पेट्रोल भी इसमें अवेलेबल है जो कि बयासी हॉर्स पावर और 115 न्यूटन मीटर टॉर्क जनरेट करता है। 1.5 लीटर फोर सिलेंडर डीजल भी इसमें आपको मिलता है जो कि 114 हॉर्स पावर और 250 न्यूटन मीटर का टॉर्क जनरेट करता है। ये भी अवेलेबल है मैनुअल, आईएमटी और डीसीटी ट्रांसमिशंस में। बात अगर ब्रेजा की करें तो ये अवेलेबल है पेट्रोल और सीएनजी में। डेढ़ litre four cylinder naturally aspirated petrol engine मिलता है जो कि 102 bhp और 137 न्यूटन मीटर का टॉर्क जनरेट करता है। आइए Safety के लिहाज से भी आ, कुछ चीज़ों के ऊपर बात कर लेते हैं। तो आ, अगर हम बात करते हैं Skoda Kylaq की तो Skoda Kylaq जो है वो सेम ही प्लेटफॉर्म पर बेस्ड है जिसपे स्कोडा कुशाक है। तो ऐसा माना जा रहा है, ऐसा कहा जा रहा है कि इसको भी जो है ग्लोबल एनकैप में फाइव स्टार की रेटिंग ही आ, आ, मिलने वाली है, जैसा कि एक्सपेक्ट किया जा रहा है। इसके अलावा बाकी गाड़ियों की अगर बात करें तो Nexon को ग्लोबल एनकैप में फाइव स्टार की रेटिंग मिली हुई है। इसके अलावा फोर स्टार की रेटिंग मिली हुई है ब्रेजा को, फोर स्टार की रेटिंग मिली हुई है venue को ऑस्ट्रेलियन एनकैप में।
इसके अलावा 3XO को भी फाइव स्टार ग्लोबल एनकैप में जो है रेटिंग मिलती है। एयरबैग्स की अगर बात करें तो सभी गाड़ियों में आपको सिक्स एयरबैग्स जो हैं वो मिलेंगे। अगर ब्रेक्स की बात करें तो डिस्क और ड्रम का कॉम्बिनेशन मिलता है kylaq में। फ्रंट में डिस्क, रियर में ड्रम ब्रेक्स मिलते हैं। ब्रेजा इनमें भी आपको सेम कॉम्बिनेशन देखने को मिलता है, जबकि nexon 3XO में आपको चारों डिस्क ब्रेक का ऑप्शन मिलता है। बात अगर एडास की करें तो venue, Sonet और 3XO इन गाड़ियों में जो है आपको एडास देखने को मिलता है। kylaq, nexon, Brezza इन सब गाड़ियों में आपको एडास जो है वो देखने को नहीं मिलता है। बात अगर प्राइसेस की करें तो skoda kylaq की प्राइसेस शुरू होती हैं 7.89 लाख रुपीस से। इसके बाकी के जो वेरिएंट्स हैं उसकी Pricing नहीं आई है। बात nexon की अगर करें तो इसकी प्राइसेस शुरू होती है आठ लाख रुपए से, जाती है साढ़े पंद्रह लाख रुपए एक शोरूम। Brezza की प्राइसेस शुरू होती हैं 8.35 लाख रुपीस से, जाती है चौदह लाख पंद्रह हजार रुपए एक शोरूम। venue की प्राइसेस शुरू होती हैं 7.95 लाख रुपीस से और जाती है 13.5 लाख रुपीस एक शोरूम। Sonet की प्राइसेस शुरू होती हैं आठ लाख रुपए से, जाती हैं पंद्रह लाख पिचहत्तर हजार रुपए एक शोरूम। 3XO की प्राइसेस शुरू होती हैं 7.8 लाख रुपीस से और ये जाती है पंद्रह लाख पचास हजार रुपए एक शोरूम। बात अगर kylaq के features की करें तो ऑलरेडी मैं एक शॉर्ट वीडियो बना चुका हूं। एक बार मैं बता देता हूं कि बेसिक क्या सारी चीजें मिलती हैं। फ्रंट में अगर आप देखते हैं तो फ्रंट में आपको एलईडी डीआरएल्स मिलते हैं। एलईडी का पूरा सेटअप जो है वो आपको फ्रंट में दिखता है। रियर में भी आपको एलईडी टेल लैंप्स मिलते हैं। ऐसा कोई कनेक्टेड फ्रंट में जो है लाइट्स नहीं मिलती हैं या रियर में लाइट्स नहीं मिलती हैं। इसके अलावा फ्रंट जो दोनों सीट्स हैं ये इलेक्ट्रिकली आप एडजस्ट कर सकते हैं। इसके अलावा सिंगल पेन सनरूफ जो है वो आपको मिलता है, साथ ही वायरलेस चार्जर और बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो हैं वो देखने को मिलती है। मैं आपको लिंक भी दे दूंगा, वो क्विक वीडियो आप जाकर के चेकआउट कर सकते हैं। तो ये है एक बेसिक सा comparison ऑफ skoda kylaq और उसके competition में जो भी सारी गाड़ियां हैं, जैसे हमने बात की Sonet के बारे में, Brezza के बारे में, 3XO के बारे में, venue के बारे में और उसकी Pricing है। वेट कर रहे हैं कि kylaq की जो फुल Pricing है वो आ जाए, तो उसके बाद एक detailed comparison फिर हम करने वाले हैं with pricing and with features की क्या उस Pricing में वो सारे features जस्टिफाइड हैं या नहीं, क्योंकि अभी जो features हमें पता है kylaq के वो केवल टॉप ट्रिम के features हैं। निचले मॉडल्स में क्या सारे features रहने वाले हैं इस पर अभी क्लैरिटी आना बाकी है। वो जब Pricing आएगी तो डिटेल्स भी आ जाएंगी। सो उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपको हेल्प करे एक comparison समझने में इन सभी गाड़ियों से kylaq का। वीडियो अगर इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो हमें एक लाइक ज़रूर दे दीजिएगा। कोई सवाल है तो वो आप नीचे कमेंट में छोड़ दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा ताकि ऐसा कोई कंटेंट, ऐसा कोई वीडियो आप मिस ना कर पाएं। मिलता हूं मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ड्राइव सेफ।